खतरनाक रंग लेगी मिडिल इस्ट की जंग हिजबुल्ला ने इस्राइल के उड़ाये होश सुरंगो और रॉकेट लॉंचरों से हटाया परदा तेलवीव पर काल बनकर तूटेगी इमाद फोर हिजबुल्ला लगातार इस्राइल पर दवाव बना रहा है अपने खतरनाक ड्रोन और मिसालों से इस्राइली एर स्पेस में खुशकर हमले कर रहा है हिजबुला लड़ा के लगातार इस्राइली सेना और उनकी फ्रिकानों पर रॉकेट बरसा है बीते दिनों इस्राइली एरिस्ट्राइक में हिजबुल्ला के कई कमांडर के मारे जाने से तिल मिलाया हुआ है लिबनानी समू ने इस्राइल को खतरनाक परणाम भुगतने तक की चिताबनी दे रखी है तनाव बढ़ता देख अमेरिका भी इस्राइल को लिबनान से संगर्ष ना बढ़ाने की हिदायत दे चुका है बावजुद इसके दोनों पक्ष एक दूसरे के खिलाफ मोर्चा खोले हुए है वहीं हिजबुल्ला भी अपनी ड्रोन पावर से इस्राइल को चक्मा दे चुका है उसके कई ड्रोन इस्राइली ठिकानों की रेखी कर चुके हैं दावा है कि इसराइल पर हमले से पहले हिजबुला ने इसराइली सेना के एहम ठीकानों की मैपिंग पूरी कर ली है। वहीं लिबनान और इसराइल में सीधे युद्ध के खत्रे के बीज हिजबुला ने अपनी ताकत फिर से नुमायना की है। लिबनान की इसलामिक प्रतिरोध ने एक वीडियो जारी कर इसराइल समयत उसके पश्यमी सायोगियों की नींद हराम कर दी है। वीडियो में हिजबुला ने लंबी अंडरग्राउंड टनल और खतरनाक रॉकेट लांचरों के साथ एक बड़े मिसाइल कॉम्पलेक्स इमाद 4 से परदा हटाया। हिजबुला ने इमाद 4 फैसिलिटी का प्रेदर्शन करते हुए 4 मिनट से जादा का एक वीडियो जारी किया है। फुटेज में समो ने अपनी अंडरग्राउंड सर्विस का खुलासा किया। इसमें बड़ी सुरंगों में बड़े रॉकेट लॉंचर और सेन ने उपकरण देखे गए। वीडियो में लड़ाकों को सुरंगों में मोटर साइकल चलाते हुए भी दिखाये गया है। हिजबुल्ला ने दावा किया कि ये सुविदा न सिर्फ इसराइल की टोही ताकतों से छिपी है बलकि संभावित हमलों के खिलाफ भी सुरक्षा देती है। वीडियो में हिजबुल्ला चीफ हसन नस्रल्ला का बयान भी सुना जा सकता है कि प्रतिरोत के रॉकेट उत्तर में किर्यट शमोनाक से लेकर दक्षड में इलियट तक पूरे फिलिस्तीन इलाके को कवर करते हैं। वीडियो में मिसाइलों से लदे ट्रकों को टनल में घुसते हुए देखा जा सकता है। इमाद मुगनिये की तस्वीर भी दिखाई गई है। जिसकी साल 2008 में सीरिया में हत्या की गई थी वहीं उनके उत्रा अधिकारी फॉट शुक्र थे। जिसे इसरायल ने 30 जुलाई 2024 को बेरू तेर स्ट्राइक में धेर किया था। वीडियो में हसन नसरला ये भी दावा कर रहा है कि इलाके में समू के आने के बाद से प्रतिरोत पहले से कहीं अधिक मजबूत है। बताते चले कि इमाद 4 में एक अत्यादूनिक टेकनिकल सिस्टम और एक सुरक्षित संचार नेटवर्क है जो इसे बाहरी दुनिया से जोड़ता है। इसे मिंटों के अंदर ही लॉंचिंग की कमाड मिल जाती है। अत्रिक्त सुरक्षा के मद्दे नज़र नेटवर्क के संचार को जादा एंक्रिप्ट किया गया है। हिजबुला के हथियारों की खदान में दर्जन भर से जादा देखे गए जो भारी भर कम 220 और 303 कैलिवर रॉकेट को लॉंच करने का मद्दा रखते हैं। हिजबुला के हालिया वीडियो पर इस्राइली मीडिया ने भी प्रतिक्रिया दी है। इस्राइली मीडिया ने चिताबने देते हुए इस बात पर जोर दिया है कि हिजबुला की ओर से जारी किया गया वीडियो उसके विशाल का अटाकतों का एक छोटा सा नमूना भर ही है। इस्राइली न्यूज वेबसाइट कीपा ने कहा कि एक विशाल सुरंग के अंदर से हिजबुला ने इस्राइल को एक संदेश के साथ एक एडवांस मिसाइल सिस्टम का खुलासा करते हुए अपना साइकोलोजिकल वारचारी रखा है। वहीं एक और मीडिया आउटलेट मिवस्क लाइव ने कहा हिजबुला ने लॉंच करने के लिए तयार मिसाइलों से लैस एक अंदर ग्राउंड मिसाइल शहर का खुलासा किया है। फिर भी इसराइलिस रक्षा अधिकारियों और वरिष्ट ने ताओं के अधिकरित तोर पर कोई टिपपड़ी नहीं की है। ये विडियो बढ़ते शेत्री तनाव की प्रिष्ट भूमी में आया है। इसका मकसद इसराइल को रोकना और अंतराश्य समुदाय पर दबाव बढ़ाना है। ऐसे में हिजबुला का हाल या विडियो इसराइल को लिबनान पर हमले करने के फैसले को फिर से सोचने पर मजबूर कर सकता है।